दोस्तों आज कल की योवा पीडी अपनी कुछ गलतियों के कारण दिन परती दिन कमजोर होती जा रही है लाग कोशिस करने के बाद भी उनकी बोडी नहीं बन पाती है वो चाय जितना भी खापी ले लेकिन उनके सरीर में कोई भी अंतर उन्हें देखने को नहीं मिलता है तो अगर आपने आज का ये वीडियो पूरा और ध्यान लगा कर देख लिया तो आपका जो सरीर है वो 30 दिन में हश्ट पुष्ट हो जाएगा और अडोसी पडोसी भी आपको देखकर हैरान रह जाएंगे कि आखिर ये लड़का इतनी जल्दी पहलवान कैसे बन गया लोग आपको मुड़ मुड़ के देखेंगे ऐसा जलवा आपको सिर्फ 30 दिन में अपनी बोड़ी में देखने को मिलेगा तो यहाँ पर मैं आपको जादा नहीं सिर्फ चार बहुती आसान टिप्स बताऊंगा जिनें आपको आज से लेकर पूरे 30 दिन तक फोलो करना है और एक भी दिन का आपको गैप नहीं लेना है बस आप तो यूँ समझ लेना कि आप 30 दिन तक किसी मिसन पर हैं जो आपको फूरा करके उसमें काम्याभी हासिल करनी है और दोस्तों ये टिप्स इतने आसान होंगे कि 10 से 15 साल का बच्चा भी इन्हें बड़ी आसानी से फोलो कर सकता है चारों टिप्स को भोग ध्यान से देखना और समझना अगर आपको 30 दिन में अच्छे रिजल्ट चाहिए तो वीडियो को काट काट कर देखोगे तो इसमें आपका ही नुकसान है मेरा कुछ नहीं होने वाला है टिप्स नमबर वन दोस्तों जल्दी पहलोँआन बनने के लिए कसरत करना कितना जरूरी है इस बात को तो आप अच्छी तरह से समझते होंगे अगर आप जिम जाते हैं तो बहुत अच्छी बात है नहीं तो आप अपने घर पर भी पुसा फुगेरत कर सकते हैं मतलब कुल मिला कर ये है कि आपको एक घंटे की कसरत जरूर करनी है ये तो हो गई कसरत की बात कसरत करने से आपका सरीर सेफ में आएगा लेकिन सरीर को बढ़ाएंगे कैसे में समस्या यहां पर आ जाती है दोस्तों जब तक हम किसी पौदे को अच्छी तरह से खात पानी नहीं देंगे उसकी अच्छी तरह से देखवाल नहीं करेंगे तब तक वो पौदा बढ़ेगा नहीं यही हाल हमारे सरीर का भी होता है अब जो मैं आपको आगे तीन टिप्स देने वाला हूँ उनसे आपके सरीर का आकार बढ़ेगा सरीर में ताकत आएगी और ये काम मातर 30 दिन में होगा यहां पर आपको वीडियो को ध्यान से देखकर समझने की जरुवत है टिप्स नमबर टू दोस्तों कसरत होगे रहतों आपने कर ली अब कसरत करने के बाद में आपको एक चोटा सा काम और करना है और वो काम है 15 मिनट की तेल मालिस तेल मालिस के पूरे फाइदे में आपको इस वीडियो में नहीं बता सकता क्योंकि ये वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा तेल मालिस के अगर आपको पूरे फाइदे समझने है तो आप अपने घर के किसी बड़े बुजरुग ब्यक्ति से पूछ सकते हैं दोस्तों तेल मालिस करने से हमारे सरीर में रक्त का संचार बढ़ता है मास पेशियों में ताकत आती है सरीर का आकार बढ़ता है तेल मालिस का महत तो आप किसी पहलवान से पूछ सकते हैं एक सच्चा पहलवान एक टाइम की रोटी खाना भूल जाएगा लेकिन तेल मालिस करना कभी नहीं भूलेगा हम लोग कितने गंटे फालतू ऐसे ही बिता देते हैं उसमें से अगर 15 मिनट का समय आपने तेल मालिस के लिए निकाल लिया तो दोस्तों यकीन मानिये आपकी काया पलट होने से आपको पहलवान होने से कोई नहीं बचा सकता तेल मालिस आप सर्सों के तेल या नारियल तेल से भी कर सकते हैं दोनों के ही अपने अलग-अलग फाइदे हैं टिप्स नमबर थ्री दोस्तों अब यहां पर आपने एक घंटे की कसरत कर ली और पंदरा मिनट की आपने तेल मालिस भी कर ली अब आप पंदरा मिनट का रेश्ट लेकर नाने के लिए जाएं तेल मालिस करते ही आपको तुरंत नाना नहीं है कम से कम पंदरा मिनट का रेश्ट आपको जरूर देना है उसके बाद आप नाने जा सकते हैं दोस्तों नाने के तुरंत बाद में आपको यह डायेट लेनी है एक बावल भरके आपको दूद दल्या बना लेना है इसमें आपको दस बादम काटकर डालने हैं दो चम्मच आपको इसमें देशी गी डालना है दूद दल्या में जो दूद डला है उससे आपकी बाड़ी को प्रोटीन मिलेगा दल्या से आपको कार्बो एड़ेट मिलेगा बादाम और देशी गी से आपको healthy fat मिलेगा आपकी बोडी में ताकत आएगी और आपका दिमाग भी तेज होगा क्योंकि एक अच्छी बोडी के साथ साथ में दिमाग का तेज होना भी बहुत ज़्यादा जरूरी है दोस्तों आज आपने दूद दलिया ले लिया कल आप इसको change करके देशी गी से बना हुआ सूजी का हलवा लें इसमें भी आपको 10 बादाम काटकर डालने हैं दोस्तों इस दुनिया में देशी गी से बने हुए सूजी के हलवे से ज़्यादा ताकत वर और कोई postic चीज नहीं है यकीन मानिए ये आपके सरीर को इतनी जल्दी तगड़ा और ताकत और बना देगा कि फरक आपको 4-5 दिन में ही पता चल जाएगा तो दोस्तों एक दिन आपको दूद दलिया लेना है और दूसरे दिन आपको सूजी का हलवा लेना है अगर आप continue ऐसा करते हैं तो आप देखेंगे आपकी ताकत और बोडी दिन परती दिन बढ़ती जा रही है टिप्स नंबर 4 दोस्तों जब भी आप रात को सोने के लिए जाएं तो सोने से 15 मिनट पहले आपको एक गिलास दूद में दो चम्मच देशी गी डाल कर जरूर पीना है इससे एक तो आपके सरीर में टेश्टो और स्टोन का लेबल बढ़ेगा दूसरा आपका दिमाग तेज होगा और तीसरा आपको नींद भी अच्छी आएगी तो दोस्तों इस तरीके से आप एक मैने के अंदर अंदर काफी अच्छा और ताकत वर सरीर बना सकते हैं दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें अपने दोस्तों में सेर करें और इस चेनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर किलिक करके और पर सेलेक्ट कर लें बोडी बिल्डिंग से रिलेटिट जादा से जादा जानकारी हासिल करने के लिए आप हमें टेली गराम पर जोईन कर सकते हैं लिंक आपको नीचे डिस्करप्शन बॉक्स में मिल जाएगा